माँ बनना दुनिया की सबसे बड़ी खुशी होती है और माँ बनना इतना आसान भी नहीं होता है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ सोनी और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज के हम इस वीडियो में जानेंगे बेबी बॉय होने के और बेबी गर्ल होने के लक्षण के बारे में, दो ऐसे सिम्टम्स के बारे में जिससे आप काफ़ी हद तक जान जाएंगे कि आपके जो गर्भ में पल रहा शिशु है वह एक बेबी बॉय है या बेबी गर्ल है। हालांकि देखिए, मेरा चैनल कोई भी जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा नहीं देता है और ना मैं कोई भी जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा देती हूँ। इस वीडियो को आप गलत तरीके से बिल्कुल भी ना देखें, सिर्फ इस वीडियो को आप फन के लिए देखें, आप अपने जिज्ञासा को कम करने के लिए देखें। तो आप लड़के और लड़की में बिल्कुल भी भेदभाव ना करें। जिनको बच्चा नहीं है उनसे जाकर पूछिए, और पूछने की भी ज़रूरत नहीं है वो कैसे फील करते होंगे, वो दर दर ठोकरें खा रहे हैं, दर दर भटक रहे हैं कि काश मुझे एक बेबी गर्ल या बेबी बॉय हो जाता, एक संतान हो जाता। तो इसलिए मैं बोल रही, भगवान जो भी दे उससे आपको खुशी खुशी स्वीकार करना चाहिए और हमेशा खुश रहना चाहिए अपने बच्चे के साथ, क्योंकि बेटा और बेटी दोनों हमारा ही संतान है, हमें दोनों को बराबर प्यार देना चाहिए। वो भी आज के दुनिया में तो और भी नहीं, हम लोग यानी कि जेंडर के बारे में सोचते हैं। दुनिया बहुत आगे बढ़ गई है और लड़कियां बहुत आगे वर्क अच्छी कर रही है। तो चलिए आज के इस सिम्टम्स में जानेंगे कि जैसे ही कोई भी महिलाएं प्रेगनेंसी कंसीव करती थी तो सबसे पहले हम घर के बड़े बुजुर्गों को बताते हैं कि मेरे साथ ऐसा हो रहा है, मतलब जो भी सिम्टम्स दिखते हैं, जो भी प्रॉब्लम होते हैं गर्भावस्था के दौरान, तो सबसे पहले हम अपने घर के बड़े बुजुर्ग जो होते हैं उन्हें बताते हैं। उन्हें बताने का सबसे बड़ी कारण ये होता है कि यदि हम उन्हें बताएंगे तो कुछ हमें वहाँ से सोल्यूशन मिल जाएगा, कुछ इसका उपाय मिलेगा या कुछ तो कुछ ना वो ज़रूर बताएंगे। इसलिए हम महिलाएं बड़े बुजुर्गों को बात प्रेगनेंसी के दौरान बातें करना ज़्यादा रेफ़र करते हैं। तो वो महिलाएं जब भी आप सिम्टम्स बताते हैं तो हमारे घर के बड़े बुजुर्गों सिम्टम्स को सुनकर, लक्षण को जानकर बता देते हैं कि देखना तुम्हें लड़का होगा या लड़की होगा। तो सबसे पहले माना जाता है कि यदि आप लेफ़्ट साइड सोना ज़्यादा रेफ़र करती हैं, यानी कि आपको लेफ़्ट साइड सोना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ऐसा माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु एक बेबी बो यानी कि गर्ल है। और वही आप राइट साइड सोने में आपको आराम लगता है, राइट साइड सोना आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, तो यह एक बेबी बॉय होने का लक्षण माना जाता है, यह हमारे बड़े बुजुर्गों का मानना है। दूसरा लक्षण ये है कि यदि आपका पेट बिल्कुल फुटबॉल की तरह निकला हुआ है तो यह एक लड़की होने का संकेत माना जाता है। वही अंडे का शेप में आपका पेट निकला है तो यह एक लड़का होने का संकेत माना जाता है। ये जो सारे सिम्टम्स मैं आपको बताई हूँ यह हमारे बड़े बुजुर्ग बोलते हैं, सिर्फ अनुमान लगाते हैं, लेकिन इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। तो इन लक्षणों पे आप आंख बंद करके बिल्कुल भी भरोसा ना करें, सिर्फ अपनी जिज्ञासा को काम करने के लिए वीडियो को देखें।